Sushant Singh Rajput की हत्या के मामले में अभी तक दोषी खुलेआम घूम रहे हैं। धीरे धीरे लोगों की उम्मीदें धुंधली होती चली जा रही हैं कि CBI कभी सुशांत सिंह राजपूत के कातिलों को पकड़ भी पाएगी या फिर नहीं। सुशांत सिंह राजपूत की हत्या के मामले में कुछ ही ऐसे लोग थे बॉलीवुड से जिन्होंने सुशांत के न्याय के लिए बहुत ही मुखर तरीके से आवाज उठाई थी, जिनमें से एक थे Shekhar Suman. Sushant Singh Rajput Case में चल रही CBI जांच को लेकर के अब Shekhar Suman की तरफ से बड़ा बयान दिया गया है। Shekhar Suman ने कहा है कि सुशांत सिंह राजपूत के वक्त जब एक आंधी चली थी वो कहीं ना कहीं अब दब सी गई है। क्या लगता है कि कहां कमी पर रह गई, ये बताया नहीं जा सकता। इसके जवाब पर शेखर ने CBI पर आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा है कि हमारे कंट्रोल में सब कुछ तो नहीं है, न्याय हम नहीं कर सकते, हमारे हाथ में केवल सच्चाई के सपोर्ट में आवाज उठाना है जो कि हम लगातार उठाते रहे हैं। आंधी भी एक वक्त तक रहती है और फिर कहीं और डाइवर्ट होकर के चली जाती है। शायद ये दबी हुई आंधी है, एक बार फिर से उजागर होगी। ये वक्त की बात है। हमने तो बहुत आवाज उठाई थी, कहा था कि पुलिस इस केस को नहीं संभाल पा रही है, CBI का इंटरवेंशन इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम अपनी चीज़ों में कामयाब भी रहे, CBI से हमें काफ़ी उम्मीदें टिकी थी, वो हमें निराश कर गया। यानी कि CBI की तरफ से जो लगातार डिले हो रहा है उससे सीधे तौर पर लोगों के हाथ में निराशा लग रही है। इसके बाद कोई परिणाम ही नहीं निकल रहा है, हम किसी सबूत पर जो है पहुंच ही नहीं पाए, ये Shekhar Suman ने कहा। उन्होंने कहा कि ये आवाज़ उठाते उठाते हम थक चुके थे, हम इंतजार कर रहे हैं और फिर अपनी आवाज़ बुलंद करेंगे और देखेंगे कि आखिरकार सच्चाई कब तक छिपाई जा सकती है, इसके बाद में हम आगे बढ़ सकते हैं। तो सुशांत सिंह राजपूत के मामले को एक लंबा समय बीत चुका है। लगातार जो तमाम एसएसआरएम्स हैं, तमाम सुशांत सिंह राजपूत के फैंस हैं, वो इस इंतजार में हैं कि कब CBI के हाथ जो है ऐसे पुख्ता सबूत लगेंगे जिसके आधार पर वो उन तमाम दोषियों को घसीट करके जेल में डालेंगे सुशांत सिंह राजपूत की हत्या के मामले में। लेकिन Shekhar Suman ने सीधे तौर पर यह कहा है कि CBI की जो इन्वेस्टिगेशन सुशांत सिंह राजपूत के मामले में चल रही है उससे तमाम एसएसआरियंस को, तमाम सुशांत के फैंस को और उन्हें खुद जो है निराशा ही हाथ लगी है। तो सुशांत सिंह राजपूत के केस को लेकर के जो CBI की इन्वेस्टिगेशन चल रही है उसमें लगातार जो डिले देखा जा रहा है, इस पर आपकी जो भी राय है मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साइड बने बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया अपडेट लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।